Exercise 2, प्रश्णवली 2, प्रारम्धिक संक्रियाओं एवं A is equal to IA की सहायता से A inverse ज्याद करो, with the help of elementary operation find A inverse. First question है, A का value this matrix, A is equal to IA, यह हम apply कर लेते हैं, A के place पर उसका value put कर दिये, is equal to I, identity matrix और यह A. हम जानते हैं कि यह जो identity matrix है, वो इधर shift होना चाहिए, यहाँ 1 आना चाहिए, इधर 0, इधर 0, यहाँ 0, यहाँ 0 लेकर आना है, यहाँ 1, sorry, यहाँ 0, 0, यहाँ 1 लेकर आना है, तो सब first rules है कि इसको हमको 1 ले किया आना है ये तो 1 है ही ये तो 1 है ही अब इसकी मदद से इसको हमको क्या करना है 0 हम row 2 में operation लगाते हैं row 2 minus 3 into करते हैं क्या row 1 3 into करेंगी इधर लाके subtract कर देंगे तो 0 आजाड 1 0 minus 1 1 0 0 यहां 3 into करेंगी इधर लाके subtract करेंगे तो 0 यहां 3 into करेंगी इधर लाके subtract करेंगे तो 4 3 into करेंगी इधर लाके subtract करेंगे तो यहां जाएगा 8 यहाँ जाएगा 5 और minus minus 3 तो यहाँ जाएगा 8 3 से इंटू करेंगे इधर लाग सब्टेक्ट करेंगे तो minus 3 यह जेव कत्यों रहेगा यह भी जेव कत्यों रहेगा फिर यह 0 है ही ठीक अगला rules है इसको 1 लेकर क्या आना इसको हमको क्या करना है 1 1 कैसे आएगा यदि हम R2 में R2 इंटू हम कर दें 1 by 4 से इंटू कर दें तो आज आएगा यह 1, 0, minus 1, 0 यहाँ 1 by 4 से इंटू करेंगे तो 1, यहाँ 1 by 4 से इंटू करेंगे तो 2 यहाँ 1 by 4 से इंटू करेंगे तो minus 3 by 4, यह 1 by 4, 0 बाकि जेयों के तेयों रहेंगे 0-6-7-0-0-1 नेक्स्ट ये 1 आ गया इसकी मदद 6 को हमको क्या करना है 0 करना है तो हम आपरेशन लगाएंगे R3 में R3 R3 में आपरेशन लगाएंगे हम यहां हम 6 असी इंटू करेंगे और इसमें ले जाके क्या कर देंगे add कर देंगे 6 इंटू क्या कर दें R2 R2 में 6 असे इंटू करेंगे और इधर ला करके add कर देंगे तो जीरो आ जाएगा 1 0-1 0 1 2 1 0 0 0-3 by 4 1 by 4 0 0 Yes इसमें 6 असे इंटू करेंगे इधर ला कर देंगे तो आ जाएगा यह 0 6 असे इंटू करेंगे इधर ला के add कर देंगे तो यह आ जाएगा minus 7 plus 12 भही आ जाएगा 5 यह आ जाएगा 5 इधर minus 3 by 4 है इसमें 6 असे इंटू करना है इधर ला करके क्या कर देंगे add कर देंगे तो यह आ जाएगा minus 9 by 2 minus 9 by 2 यह 1 by 4 है इसमें 6 असे इंटू करेंगे तो यह आ जाएगा 3 by 2 यह 0 का तेंग रहेगा इस प्रकार से next rules है हमारा इसको 1 करना है इसको 1 करना है तो हम कर देंगे r3 में लगाते हैं operation r3 इंटू करते हैं 1 by 5 1 0 minus 1 0 1 2 0 0 1 by 5 करेंगे तो 1 आ जाएगा यह 1 0 0 minus 3 by 4 1 by 4 0 minus 9 by 1 by 5 सी इंटू करेंगे तो minus 9 by 10 आ जाएगा 3 by 10 आ जाएगा 5 सी इंटू करेंगे तो यह आ जाएगा 1 by 5 next rules है यहाँ इसको 0 करना है इसको 0 करना है सबसे पहले इंदोनों को add कर देते हैं operation हम r1 में लगाते हैं r1 प्लस करते हैं हम क्या r3 इंदोनों को add कर देंगे इंदोनों को add करेंगे तो 0 आ जाएगा इंदोनों को add कर देंगे तो यह आ जाएगा minus 9 by 10 10 10 minus 9 1 by 10 यह आ जाएगा 1 by 10 आ जाएगा यह इसको इधर add कर देंगे तो यह आ जाएगा 3 by 10 इसको इधर add कर देंगे तो 1 by 5 ठीक इसमें 2 से into करेंगे और यहाँ पर subtract कर देंगे r2 में लगाते हैं operation r2 minus 2 into करते हैं r3 इसमें 2 से into करेंगे इधर ले जाके subtract कर देंगे तो 0 आ जाएगा 3 by 4 जेओं करते हों रहेगा इसको इधर ले जाके subtract कर देंगे तो यह आ जाएगा minus 9 by minus 9 by 10 into 2 करेंगे तो यहाँ जाएगा 5 minus 9 by यह जाएगा 5 यह जाएगा minus 3 by 4 minus minus plus 9 by 5 LCM आ जाएगा 20 यहाँ 5 यहाँ 4 यहाँ जाएगा 15 plus 36 subtract कर देंगे तो यह आजाएगा 1 और यह 2 20 21 by क्या आजाएगा यह 20 यहाँ 2 sin 2 कर देंगे तो यह आजाएगा 3 by 5 इधर ले जा करके हम इसको subtract कर देंगे तो आजाएगा 25 और यह 4 5 minus 4 तो यह आजाएगा minus 7 by 20 इसको इधर ले जाएगा subtract कर देंगे तो 1 by 5 आजाएगा यह और बांकी जेम कते हो रहेगा minus 9 by 10 3 by 10 1 by 5 और यह A है finally यही हमारा A inverse का value आजाएगा 1 by 10 3 by 10 1 by 5 21 by 20 minus 7 by 20 minus 1 by 5 minus 9 by 10 3 by 10 1 by 5 यह हो जाएगा हमारा answer answer check कर लेते हैं हम क्या है answer बांकी सभी ठीक है यहाँ 2 से into करना था इधर ले जाके subtract करना था यहाँ 2 से into करना था इधर subtract करना था तो यह आजाएगा 2 by 5 बस answer correct next question second question है a is equal to हो जाएगा आईए book में आप देखेंगे यहाँ पर 3 दिया हुआ है उसको correct कर लेंगे 4 है एक्चुल में 1, 3, 3 1, 4, 3 1, 3, 4 और is equal to identity matrix ठीक है first rule सा है 1 होना चाहिए है 1 इसको 0 करना है इसको 0 करना है तो operation लगाएंगे हम R2 में R2 माइनस कर देंगे हम R1 इसी को हम ऐसा भी लिख सकते हैं R2, change to R1 और माइनस 1 के साथ मैं ऐसा भी लिख सकते हैं इसको इधर सब्ट्रेक्ट कर देंगे इसको इधर सब्ट्रेक्ट कर देंगे तो 0, इसको इधर सब्ट्रेक्ट करेंगे तो 1, इसको इधर सब्ट्रेक्ट करेंगे तो 0 इसको इधर सब्ट्रेक्ट करेंगे तो minus 1 ये जेंग करते हूँ ये जेंग करते हूँ एक operation और लगाते हैं इसको भी सब्ट्रेक्ट कर देते हैं R3 में लगाते हैं R3 माइनस करते हैं R1 इसको इधर सब्टेक्ट करेंगे तो 0 इसको इधर सब्टेक्ट करेंगे तो 0 इसको इधर सब्टेक्ट करेंगे तो 1 माइनस 1 0 1 नेक्स्ट रूल्स है कि इसको 1 होना चाहिए यह है 1 अब इसकी मदद सी इसको 0 करना है हम R1 में operation लगाते हैं R1 इसमें 3C2 कर देते हैं R2 है इसमें 3C2 करके धर ले जाके क्या कर दें subtract कर देती हैं तो यह आजाएगा 1 3C2 करेंगे धर ले जाक सब्ट्रेक्ट कर देंगे 0 यह जेम करते हो रहेगा 3 sin 2 करेंगी धर ले जाग सब्ट्रेक्ट करेंगे तो आ जाएगा 4 3 sin 2 करेंगी धर ले जाग सब्ट्रेक्ट कर देंगे तो आ जाएगा माइनस 3 यह जेव कतिक रहेगा ठीक इसके पास शाथ next rules है कि यह 1 होना चाहिए यह है 1 अब इसकी मदद से इसको हमको क्या करना है जीरो करना है तो हम operation लगाते हैं हम operation r1 में लगाते हैं r1-3 क्या करें r3 इसमें 3 sin 2 करते हैं धर ले जाके सब्ट्रेक्ट कर देते हैं 1, 0, 0, 0, 1, 0 यहां 3 से इंटू करेंगे इधर ले जाके सब्ट्रेक्ट कर देंगे तो आज आएगा यह 0 3 से इंटू करेंगे इधर ले जाके सब्ट्रेक्ट कर देंगे तो यह आज आएगा 7 3 से इंटू करेंगे इधर ले जाके सब्ट्रेक्ट कर देंगे तो जहें करते हैं 3C2 करेंगी धरले जाग सब्टेक्ट कर देंगे तो आ जाएगा माइनस 3 और यह A A inverse is equal to आ जाएगा 7-3-3-3-1-1-0-1-0-1 यह हो जाएगा हमारा answer answer हम check कर लेते हैं 7-3-3-1-1-0-1-0 yes correct next question next question question number third एक value this matrix इसका inverse find करना है यहाँ 1 होना चाहिए है 1 इसकी मदद से इसको 0 करना है तो R2 में operation लगाते हैं R2 माइनस करते हैं 2 into R1 R1 में 2 से इंटू करेंगी धर लाके subtract करेंगे 2 से इंटू करेंगी धर subtract कर देंगे तो 0, 2 से इंटू करेंगी इधर लाके subtract कर देंगे तो 0, 2 से इंटू करेंगी इधर लाके subtract कर देंगे तो माइनस 1, 2C इंटू करेंगी इधर सब्ट्रेक्ट, माइनस 2, 1 और यह 0, एक और लगाते हैं हम, इसमें 3C इंटू करते हैं, इधर सब्ट्रेक्ट करते हैं, R3 में लगाते हैं, R3 माइनस 3 इंटू करते हैं, क्या R1, इसमें 3C इंटू करेंगी इधर लाके सब्ट्रेक्ट कर कर दिंगे माइनस one three sin two करेंगे इधर लाके सब्ट्रेक्ट कर देंगे तो आ जाएगा माइनस three जेओं काते हो रहेगा यह जेओं काते हो रहेगा अब next rule सा है कि भाई यहां one आना चाहिए लेकिन यहां one नहीं हैं तो यह करते हैं R2 को R3 में भेज देते हैं और R3 को हम R2 में ले आते हैं तो यह आज आएगा 1, 2, 3 1, 0, 0 जो R3 है इसको R2 में ले जाते हैं 0, minus 1, minus 3, minus 3, 0, 1 जो R2 में है 0, 0, minus 1, minus 2, 1, 0 इसको हम R3 में ले आते हैं अब हम यहाँ minus into कर देंगे यहाँ हम minus into कर देंगे R2, R2 into क्या कर दें हम? minus 1 तो यह आजाएगा 1, 2, 3, 0, 1, 3, 0, 0, minus 1, 1, 0, minus का हो जाएगा plus 0 और 1 का हो जाएगा minus 1, minus 2, 1, 0 ठीक यह 1 आगया यह 1 की मदद से इसको 2 करना है हम R1 में operation लगाते हैं R1 और इसमें हम कर देते हैं 2 into R2, R2 में 2C into करते हैं धर ले जाकी क्या कर देंगे? subtract कर देंगे तो इस 0 आजाएगा 1, 0, 0, 1, 3, 3, 0, minus 1, minus 2, 1, 0 और 0, minus 1 ठीक है इसमें 2C into करेंगी? धर ले जाक सब्ट्रेक्ट कर देंगे 0, 2C into करेंगे यहां 2C into करेंगी धर ले जाके सब्ट्रेक्ट कर देंगे तो यहाँ जाएगा 3, minus 6, तो यहाँ जाएगा minus 3 2C into करेंगी धर ले जाक सब्ट्रेक्ट कर देंगे तो यहाँ जाएगा minus 5 तूसी इंटू करेंगे तो जियों कत्यों रहेगा तूसी इंटू करेंगे इधर ले जाग सब्ट्रेक्ट कर देंगे तो यह आज आएगा प्लस टू अब हमारा मेन रूल है इसको वन लेकिया आना है हम करते हैं आर यह आएगा 3 आर 3 इंटू क्या कर दें माइनस 1 तो आजाएगा 1 0 माइनस 3 0 1 3 0 0 माइनस है हो क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा माइनस 5, 0, 2, 3, 0, माइनस 1 जो माइनस है वो क्या हो जाएगा प्लस अब जो प्लस है वो क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा इस प्रकार से अगला रूस 1 था 1 आ गया अब इसकी मदद से इसको 0 करना है इसकी मदद से इसको भी 0 करना है operation लगाते हैं हम r1 में लगाते हैं r1 इसमें 3 से इंटू करके इधर add कर देते हैं 3 से इंटू कर देते हैं किसमें r3 में और r1 से add कर देते हैं तो आज आएगा 1, 0, 3 से इंटू करेंगे इधर add कर देंगे तो आज आएगा ये 0 3 sin 2 करेंगे 6 आ जाएगा इधर add कर देंगे तो आ जाएगा ये 1 3 sin 2 करेंगे इधर add कर देंगे तो 3 ये जेओं करते हो जाएगा फिर एक operation लगाते हैं यहाँ पर R2 में R2 माइनस करते हैं 3 into R3 इसमें 3 sin 2 करेंगे इधर ले जाके subtract कर देंगे तो आ जाएगा 0 1 यह आजाएगा 0 3 sin 2 करेंगे 6 और इधर ले जाके 8 कर देंगे तो आजाएगा यह 9 3 sin 2 करेंगे इधर ले जाके 8 कर देंगे जेहों कते हों बांकी जेहों कते हों रहेगा 001 210 यह A तो A inverse is equal to आजाएगा 13293-1 210 यह हो जाएगा हमारा answer next question question number फोर्थ है A is equal to I A तो यह आजाएगा 13-2 minus 3 0 minus 5 250 1000 001 001 और A यह 1 होना चाहिए है 1 यह इसको हमको 0 करना है तो हम एक operation लगाएंगे R2 में R2 प्लस हम करते है 3 into R1 3 into करेंगे धरलाक लिया करके add कर देंगे तो यह आजाएगा 3 into करेंगे धरलाक लिया कर देंगे तो 0 3 into करेंगे धरलाक लिया कर देंगे तो 9 3 into करेंगे धरलाक लिया कर देंगे तो यह आजाएगा माइनस 5 और माइनस 6 एड़ करेंगे तो आज आएगा माइनस 11 3 सी इंटू करेंगे इधर लाके एड़ कर देंगे जे उखते हैं, तो 2 सी इंटू करना है अब, R3 में आपरेशन लगाते हैं, R3 और 2 इंटू करें हम R1, हम इधर लाके माइनस कर दें, तो यह आजाएगा 0 6 इधर लाके माइनस करेंगे तो माइनस 1 4 माइनस 4 और यह आजाएगा, प्लस 4 2 और इधर लाक माइनस करें तो यह जे उखते हैं, अगला रूल्स है, कि इसको हमको 1 लेके आना है, तो इसके लिए हम चेंज कर देते हैं R 2 चेंजिंग टू R3 और R3 को हम R1 में ले आते हैं और एक आपरिशन और लगा देते हैं हम साथ ही साथ पहले ले आते हैं तो आज जाएगा 1 3 माइनस 2 1 0 0 0 माइनस 1 4 माइनस 2 0 1 0 9 माइनस 11 3 1 0 यहीं पर एक और आपरिशन लगा देते हैं हम R2 में R2 और माइनस 1 से इंटू कर देते हैं, तो यह माइनस आ जाएगा समझने में आपको दिक्कते होंगी इधर लगा देते हैं R2 में R2 और इंटू क्या कर दे हम, माइनस 1 तो यहाँ जाएगा 1 3 माइनस 2 0, यहाँ माइनस का क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, अब जो प्लस है वो हो जाएगा, माइनस बाकी जहें किते हों रहेंगे, 0 9, माइनस 11 1, 0, 0 माइनस 2 0, 1 3, 1, 0 इस प्रकार से नेक्स्ट यह 1 है, इसको 0 लाना है इसी की मदद से इसको भी 0 लाना है वो R1 में हम आप्रेशन लगाते हैं R1 माइनस करते हैं, 3 इंटू R2 1, यहाँ 3 से इंटू करेंगे इधर लाएगे तो 0 हो जाएगा 3 से इंटू करेंगे और इधर लाके सब्ट्रेक्ट कर देंगे तो यह आजाएगा 10 आजाएगा 12 और प्लस 12 और माइनस टू 10 आजाएगा 3 से इंटू करेंगे 6 आजाएगा, उपर ले जाके सब्ट्रेक्ट कर देंगे माइनस 5 आजाएगा यह उक्ते हो रहेगा यहां 3 सी इंटू करेंगे 3 वन्सा 3 तो उपर प्लस 3 हो जाएगा 0 1 माइनस 4 2 0 माइनस 1 9 सी इंटू करेंगे इधर लाके सब्टेक्ट करेंगे R3 में आप प्रेशन लगाते हैं R3 माइनस 9 इंटू क्या कर दे R2 तो 9 9 वन्सा 9 इधर लाके सब्टेक्ट कर देंगे तो 0 यह आजाएगा माइनस 11 और यह आजाएगा प्लस 36 तो हमें मिल जाएगा 25 मिल जाएगा हमको 18 आजाएगा और माइनस करेंगे तो यह आजाएगा माइनस 15 और 1 ही रहेगा यह माइनस यहाज आएगा यहाँ पर 9 प्लस 9 आजाएगा 9 सी इंटू करेंगे धर सब्टेक्ट कर देंगे तो आजाएगा यह प्लस 9 नेक्स्ट रूल से है इसको 1 लेकिया आना तो R3 में हम लगाते हैं R3 इंटू 1 अपान क्या कर दें हम 25 कर देते हैं तो 1 आजाएगा यह 1 0 10 0 1 माइनस 4 0 0 1 आजाएगा यह माइनस 5 0 3 2 0 माइनस 1 माइनस 15 बाइ 25 1 बाइ 25 प्लस 9 बाइ यह आजाएगा 25 अब इसकी मदब सी इसको जीरो करना है इसी की मदद से इसको 0 करना है, हम एक operation लगाते हैं, r1 में लगाते हैं, r1-10 इंटु क्या कर दें, r3 कर देते हैं, इसी step को हम इधर देखते हैं, इसके बाद आप इधर देखिए, अब देखिए, ये 1 है, इसकी मदद से इसको 0 करना है, r1 में हम operation लगाते हैं, r1-10 इंटु क जा करें आर थ्री तो मिल जाएगा वान है टेंस इंटू करेंगे धर ले जाके सब्ट्रेक्ट कर देंगे तो यह जाएगा जीरो इसमें 10 से इंटू करेंगे इधर ले जाके सब्ट्रेट कर देंगे तो यह जाएगा माइनस 5 और माइनस माइनस हो जाएगा प्लस इसमें हम किसे इंटू करेंगे 10 से उपर ले जाके माइनस कर देंगे तो यह minus पहले से है minus minus हो जाएगा plus तो इन दोनों का LCM आ जाएगा 25 यहाँ 25 टाइमस आ जाएगा यहाँ जाएगा minus 125 plus यहाँ जाएगा 150 तो 150 यहाँ जाएगा 25 by 25 यहाँ जाएगा 25 by 25 फिर यह है 0 यहाँ 10s into करेंगे उधर ले जाएगा सब्ट्रेक्ट कर देंगे तो आ जाएगा minus 10 by 25 यह है 3 इसको उधर जाएग सब्ट्रेक्ट कर देंगे तो यहाँ जाएगा 9 by 25 into हम कर देते हैं 10 तो यहाँ जाएगा 25 75 minus 90 यहाँ जाएगा minus 15 by 25 minus 15 by यहाँ जाएगा यह 25 next देखते हैं, एक और operation लगाते हैं, इसमें लगाते हैं, r2 में, r2 प्लस करते हैं, 4 into r3, force into करेंगे धर ले जाके add कर देंगे, तो जाएगा 0, force into करेंगे धर ले जाके add कर देंगे, 2 यहाँ जाएगा 15 by 25 इसको force into कर देते हैं तो यहाँ जाएगा 25 25 50 minus 60 यहाँ जाएगा minus 10 by 25 minus 10 by 25 यह 0 है इसे force into करेंगे तो यहाँ जाएगा 4 by 25 यह minus 1 है इसमें हम force into करेंगे उपर ले जाके add कर देंगे तो आजाएगा 25 minus 25 plus 36 तो यहाँ जाएगा 11 by 25 यहाँ जाएगा 11 by 25 और इधर इस प्रकार से हम देख रहे हैं इधर complete identity matrix आगे हैं तो यह हमारा answer हो जाएगा चाहो तो आप यहाँ से 1 upon 25 को आप minus common भी ले सकते हूं a inverse is equal to 1 upon 25 को आप आउट ले लिजे तो यहाँ पर आजाएगा 25 यहाँ जाएगा minus 10 यहाँ जाएगा minus 15 यहाँ जाएगा minus 10 4 11-15 1 और 9 यह हो जाएगा हमारा answer चाहो तो आप minus को भी आउट ले सकते हूं यह हो जाएगा answer देखते हैं